हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग प्रश्नावली सात दशमलव एक के प्रश्न संख्या नौ को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या नौ है, यदि क्यू शून्य कॉमा एक बिंदुओं पी पाँच कॉमा माइनस तीन और आर एक्स कॉमा छः से समदूरस्थ है तो x के मान ज्ञात कीजिए, दूरियां क्यू आर और पी आर भी ज्ञात कीजिए। कहने का मतलब यह है कि यहाँ तीन बिंदु हैं। कितने बिंदु हैं? तीन बिंदु हैं, एक दो तीन, ठीक है। ए जो है P है, ए क्यू और ए है आर, ठीक है। तो Q जो बिंदु है यह बिंदु P से भी उतनी ही दूरी पर है, ठीक है, और R से भी उतनी ही दूरी पर है, ठीक है। तो ये दोनों क्या है? समदूरस्थ है, यानी कि बराबर बराबर दूरी पर है, ए बिंदु और यहाँ से ए, ठीक है, ये दोनों क्या है? बराबर बराबर दूरी पर है। तो हम लोग क्या करेंगे कि दोनों दूरी को बराबर कर लेंगे। किसको किसको बराबर करेंगे? पी क्यू और क्यू से आर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पी से क्यू का दूरी निकालना है और क्यू से आर का दूरी निकालना है और दोनों को बराबर कर देना है। ओके, तो इसके लिए यहाँ पे लिख लेते हैं पी क्यू और आर, ठीक है। एक बिंदु यहाँ, एक बिंदु यहाँ है और एक बिंदु यहाँ है, ठीक है। तो P क्या है? पाँच कॉमा माइनस तीन, क्या है? पाँच कॉमा माइनस तीन, और Q है शून्य कॉमा एक और R है एक्स कॉमा छः, ठीक है। तो हमें निकालना है P से Q की दूरी बराबर Q से R की दूरी। तो लिखेंगे हल दूरी सूत्र का प्रयोग करके, का प्रयोग करके, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पी क्यू बराबर क्यू आर। तो ये क्या हो जाएगा, देखिए x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर बराबर x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। देखिए x two minus x one, तो हमें चलना है पी क्यू में, तो ए हो जाएगा एक्स वन और ए हो जाएगा एक्स टू, ए हो जाएगा वाई वन और ए हो जाएगा वाई टू। तो एक्स टू में से एक्स वन को घटाना है, यानी कि शून्य में से पाँच को घटाना है, तो शून्य माइनस पाँच का होल स्क्वायर प्लस है तो प्लस देंगे, y two minus y one यानी कि एक में से घटाना है माइनस तीन को, तो एक माइनस माइनस तीन का होल स्क्वायर बराबर देखिए x two minus x one, तो अब हमें चलना है क्यू आर में, ठीक है। तो ए हो जाएगा एक्स वन, ए हो जाएगा एक्स टू और ए हो जाएगा वाई वन और ए हो जाएगा वाई टू। तो एक्स टू में से एक्स वन को घटाना है, यानी कि एक्स में से शून्य को घटाना है, तो एक्स माइनस शून्य इसका स्क्वायर प्लस है तो प्लस देंगे, y two minus y one यानी कि छः माइनस वन क्या हो जाएगा, छः माइनस वन का होल स्क्वायर। देखिए शून्य में से अगर हम माइनस पाँच को घटाते हैं तो क्या आ जाएगा, माइनस पाँच का स्क्वायर प्लस, देखिए बाहर माइनस है तो अंदर का साइन चेंज हो जाएगा, तो एक और प्लस तीन क्या हो जाएगा, चार, तो इसका स्क्वायर यहाँ हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस छः में से एक माइनस करेंगे तो बचेगा पाँच, यानी कि पाँच का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा माइनस पाँच का स्क्वायर। देखिए माइनस पाँच गुने माइनस पाँच तो क्या हो जाएगा, देखिए माइनस माइनस क्या होता है प्लस पच पचे पच्चीस, यानी कि प्लस का पच्चीस, तो यहाँ लिखेंगे पच्चीस प्लस चार चौके सोलह बराबर एक्स स्क्वायर और पाँच का स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, पच पचे पच्चीस। अब यहाँ हमें रूट हटाना है तो लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, क्या लिखेंगे, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, पक्षों का वर्ग करने पर, वर्ग करने पर, ठीक है। देखिए वर्ग कैसे होगा, इस प्रकार से, और स्क्वायर से रूट हट जाता है, ठीक है। तो देखिए पच्चीस और सोलह क्या होता है, इकतालीस बराबर एक्स स्क्वायर प्लस का पच्चीस। अब अगर हम इसका काम करते हैं तो एक्स स्क्वायर प्लस का पच्चीस और प्लस का इकतालीस जब बराबर के इस तरफ आ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का इकतालीस बराबर शून्य। तो एक्स स्क्वायर देखिए ग्यारह में से पाँच गया छः और तीन में से दो गया तो एक, यानी माइनस का सोलह बराबर शून्य। तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा सोलह, तो ये हो जाएगा एक्स बराबर अंडर रूट सोलह, ठीक है। तो इससे क्या निकलता है, प्लस माइनस चार, क्या निकलता है, प्लस माइनस चार निकलता है, ठीक है। तो एक चीज़ तो हमें पता चल गया कि यहाँ एक्स का मान क्या है, तो प्लस माइनस चार है, ओके। ये जो है यह क्या है, एक्स का मान है। तब हमें ज्ञात क्या करना है, हमें ज्ञात करना है क्यू आर। क्या करना है, क्यू आर और पी आर। तो सबसे पहले हम लोग ज्ञात करेंगे क्यू आर। क्यू आर बराबर अंडर रूट, देखिए फार्मूला मेरा वही रहेगा दूरी सूत्र वाला, ठीक है। और यहाँ क्यू आर, ठीक, तो x one x two y one y two, तो एक्स टू में से घटाना है एक्स वन, यानी कि प्लस चार हम पहले लेंगे, ठीक है। तो प्लस चार में से शून्य को घटाएंगे और छः में से एक को घटाएंगे, तो प्लस चार में से घटाना है शून्य, इसका स्क्वायर प्लस छः में से घटाना है एक को और इसका स्क्वायर। देखिए चार में से अगर शून्य घटेगा तो क्या बचेगा, चार ही बचेगा, और इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, चार चौका सोलह, प्लस है तो प्लस देंगे। छः में से अगर हम एक को माइनस करते हैं तो बचता है पाँच, और पाँच का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, पच पच्चीस पच्चीस। जोड़ेंगे छः पाँच ग्यारह का एक हासिल एक, दो तीन और एक चार, क्या आया, अंडर रूट इकतालीस, ठीक है। एक आंसर मेरा ए भी हो जाएगा, ए आंसर भी है, ठीक है। चलिए अब हमें ज्ञात क्या करना है, हमें ज्ञात करना है पी आर। क्या करना है, पी आर। तो ज्ञात करते हैं, देखिए पी आर, ठीक है, फार्मूला मेरा वही रहेगा और हमें चलना है पी आर में, यानी कि पी यहाँ है और आर यहाँ है, ठीक है। तो ए है एक्स वन और ए है एक्स टू, ए है वाई वन और ए है वाई टू। तो एक्स टू में से हमें एक्स वन को घटाना है, यानी कि चार में से पाँच को घटाना है, ठीक है, और छः में से माइनस तीन को घटाना है। चार माइनस पाँच का स्क्वायर प्लस छः माइनस माइनस तीन का स्क्वायर। देखिए प्लस का चार और माइनस का पाँच क्या बचेगा, माइनस का एक, तो इसका स्क्वायर प्लस बाहर, बाहर माइनस है तो अंदर का साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा प्लस तीन, तो छः तीन क्या हो जाएगा नौ, तो नौ का स्क्वायर माइनस एक का जब हम स्क्वायर करते हैं तो क्या होता है, देखिए माइनस एक गुने माइनस एक, ठीक, तो माइनस माइनस क्या होगा प्लस और एक कम एक, यानी कि प्लस का एक, तो ये हो जाएगा प्लस का एक और प्लस का नौ नमा इक्यासी, ठीक है, तो इक्यासी और एक क्या हो जाएगा बिरासी, तो ये हो जाएगा अंडर रूट बिरासी, ठीक है, एक आंसर मेरा ये भी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये कब होता है, जब x का मान हमने प्लस चार रखा है, ठीक है, तो हम चाहें तो लिख भी दें जब x बराबर प्लस का चार, ओके। अब हमें रखना है x का मान माइनस का चार और तब ज्ञात करना है पी आर, ठीक है। तो लिखेंगे जब x बराबर माइनस का चार और तब ज्ञात करना है पी आर, ठीक है। तो ये हो जाएगा चार यानी कि माइनस का चार, ठीक है, और माइनस का पाँच, इसका स्क्वायर प्लस और बाकी चीज़ मेरा वही रहेगा, क्या, छः माइनस माइनस का तीन का स्क्वायर, छः माइनस माइनस तीन का स्क्वायर, तो माइनस का चार और माइनस का पाँच क्या हो जाएगा, माइनस का नौ इसका स्क्वायर प्लस छः और बाहर माइनस है तो अंदर का साइन चेंज हो जाएगा, छः तीन नौ क्या हो जाएगा नौ और इसका स्क्वायर, तो नौ नौ इक्यासी प्लस नौ नौ इक्यासी, इक्यासी और इक्यासी क्या हो जाएगा एक एक दो आठ आठ सोलह, एक सौ बासठ, ठीक है। और जब एक सौ बासठ को जब हम रूट के बाहर करते हैं तो क्या होता है, देखिए एक सौ बासठ दो से आठ दूना सोलह, दो एकम दो, तीन से सत्ताईस तिया इक्यासी, फिर तीन से लाएंगे नौ तिया सत्ताईस, फिर तीन से लाएंगे तीन तिया नौ, ठीक है। तो क्या आया अंडर रूट एक सौ बासठ बराबर अंडर रूट दो गुने कितना बार तीन है, एक दो तीन चार बार, एक दो तीन चार बार, ठीक है। तो दो बार तीन को एक बार लिखेंगे रूट के बाहर, ठीक है, तीन गुने तीन और दो बच जाता है तो इसको हम अंडर रूट कर देते हैं, ठीक है। तो तीन तिया क्या हो जाएगा नौ, ठीक है, ये हो जाएगा अंडर रूट दो, यानी कि नौ अंडर रूट दो, क्या आया नौ अंडर रूट दो, ठीक है। तो एक आंसर ए हो जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो अनलॉक स्टडी के प्लेलिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।